आजादी की सतत्तर्मी वश गांट पूरा देश धूमधाम के साथ मना रहा है जिसमें जन्पत में आज रविवार को जजबा दौड का आयोजिन हुआ जहां केंद्री मंत्री संजीव बालेयान उर्त्रप्रदेश सरकार में राजी मंत्री कबिल देव अगरवाल और प्रिशासनी कधिकारियों सहीते हजारों लोगों ने बरचड कर हिसा लिया स्वतंता दिवस्य पूर्व समर पेते युवा संगठन के दौड़ा इस जजबा दौड का आयोजिन किया गया जिसमें जन्पत के युवाओं ने बरचड कर हिस्सा लिया इस दौड़ान केंद्री और राजिये दोनों मंत्रियों ने युवाओं के साथ खूब दौड लगाई इस जजबा दौड के दौड़ान जगा-जगा नगरवासियों दौड़ा पूलों की वर्षा कर दौड का स्वागत हुआ आज की ये जजबा दौर नगर में इस्तित राजकी इंटर कॉलेज के मैदान से चल कर नगर की विभिन निमार्गों से होती हुई वापस मैदान में आकर समाप्त हुई इस दोरान मीडिया से बात करते हुए जहां केंदरी राजी मंतरी संजीव वालियान ने कहा कि तीन वर्ष से समर्पित युवा संगठन द्वारा जजबा दौर का आयोजन स्वतनता दिवस के आस्वास किया जाता है इसमें बड़ी संख्या में पूरे शेहर एवं जन्पत के युवा भाग लेते हैं एक अलग से देश भक्ती का महौल रहता है समर्पित युवा संगठन हमेशा समाजिक कारियों में आगे रहता है पिछले कई सालों से लगातार इस संगठन के द्वारा इस दौर में भाग लिया जा रहा है समर्पित युवा संगठन हमेशा समाजी कारियों में आगे रहता है और इनका यह आयो जन्प मुझे सब ज्यादा पसंद है और करीब पिछले यहीं सालों से मैं लगातार इस संगठन के द्वाया जित इस दोड में भाग लेता हूं और आप पुरे रास्ते जब युवा और छे साथ साथ सकते हैं और आप कैसकते हैं पच्छी साथ तक युवा देश मक्ति के बात करते हैं तो अलग तरह का जजबा देखने के मुझा लगता है कि 10-15 जार युवा तो शाद होंगे सारे मिलागे और सबसंदी बात क्या है कि कई हजार हमारी छोटी बच्चियां जो इस दोड़ों महादती है जंकपत का माहौर बताता है कि युवा चाहे लड़के हों लड़के हों यही कहुंगा कि वो कुछ कहते रहे या तो युवा भारत मता की जही बोलेगा मुही स्वतंत्र प्रभार राज्यमंत्री कपिल देव अग्रवाल ने कहा कि जजबा दौड मुझाफर नगर की समाजिक संस्था समर्पित युवाओं के द्वारा आयूजित की जाती है पंदर अगस के अवसर पर नौवी दोड़ है ये और प्रतिवर्ष इसी प्रकार इसका आयोजन होता है हजारों की संख्या में बेठियां, बच्चे, नौजवान, बुजर्ग, महिलाएं और पुरोष इसमें दोड़ते हैं इसमें राश्च भक्ती का जज़बा कायम होता है हमारे प्रधान मंत्री ने इस बार मेरी मार्टी मेरा देश का आवान किया है जिसमें गाउं से लेकर शेहरों तक हर तरफ स्वतनता दिवस आयोजित हो रहा है साथ ही शहीदों को नमन किया जाएगा और उनका इसमरती गाउं के अंदर लगाया जाएगा उन्होंने कहा कि मुजफर नगर में हजारों की संख्या में लगातार बच्चे और बेटियां भारत माता की जै बोल रहे हैं और वंदे मातरम बोल रहे हैं इस बार मेरी माटी मेरा देश इसका अवान किया है गौँं से मिट्टी आएगी गौँं की नोजवान जो शहीद होएं उनको नमन किया जाएगा उनका इसमाती पट्ट गौँं केंद लगाया जाएगा वो मिट्टी ब्लॉक तक ब्लॉक से लेके जन्पा तक जन्पा से लेकर प्रदेश तक प्रदेश तक पहुंचेगी तरंगा फेरा जाएगा और शांडार जोने तीन का विशे जाए जोने तेरा चुरा पंदा सभी यह जोने लोग तो यह जोने इनके पूर जी करते आएं तो उसी प्रदेश के समय में तेश का विभाजन हुआ हर न्यूज अपडेट के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिये हुए लिंक से जोन करें रॉयल बुलिटिन का वाट्सप ग्रोप और पाएं हर खबर सबसे पहले अपने वाट्सप पर अपने आसपास की खबरों के लिए सबस्क्राइब करें रॉयल बुलिटिन और इस वीडियो पर कॉमेंट के जरीए अपनी राय देना ना भूले